Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. I hope you all are doing great. तो सबसे पहले आपको रंगों के पावन पर्व होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। देखिए, जिस दिन से उत्तराखंड अपर PCS का नोटिफिकेशन आया है उस दिन से काफी बच्चों की क्वेरीज आ रही है about PCS mains book list हो, प्री एग्जाम कैसे क्रैक करना है, इस एग्जाम को कैसे हम अपीयर करें, कैसे इसकी प्रिपरेशन करें, क्या इसकी बेस्ट स्ट्रेटजी होनी चाहिए। इस तरीके के ढेरों सवालों से मेरे इनबॉक्स भरे हुए हैं। तो उन सभी सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि उत्तराखंड अपर PCS 2024 की प्री कम मेंस की स्ट्रेटजी क्या होगी, किन बुक्स को आपने फॉलो करना चाहिए और कैसे पहले ही प्रयास में अगर दिल से, जान से, सेल्फ मोटिवेशन से आप मेहनत करते हैं तो आप उत्तराखंड PCS और राज्य की सबसे बड़ी जॉब पाने का सपना पूरा कर सकते हैं। तो सबसे पहले नोटिफिकेशन पे आ जाते हैं। देखिए, इसका अभी फॉर्म भरने की प्रक्रिया चल रही है। जल्दी से जल्दी इसका फॉर्म भर लें दोस्तों। काफी बच्चे सोचते हैं हम आराम से भरेंगे, बट आपको फिर सेंटर अलॉट नहीं हो पाएगा। हर फॉर्म में ही लिखा होता है कि जल्दी से जल्दी आप फॉर्म भरें और अपना जो भी मनपसंद आपका एग्जाम सेंटर है उसको चूज करें। अगर आप लेट फॉर्म भरेंगे और वहाँ पे सीट्स पूरी फुल हो जाएँगी तो आपको दूसरे डिस्ट्रिक्ट में या दूसरे एग्जाम सेंटर में ऑटोमेटिक आपका एडमिट कार्ड वैसे आएगा। ठीक है, तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। तो 3 अप्रैल इसकी लास्ट डेट है। आज 26 मार्च आपकी हो चुकी है। लगभग लगभग इसमें 8-10 दिन बचे हुए फॉर्म में, तो टाइम से इस फॉर्म को भर लीजिएगा। वैकेंसी की मैं बात करूँ तो वैकेंसी आप सभी लोगों को पता है, नोटिफिकेशन में बात की थी हमने। टोटल इसमें जो वैकेंसी है 189 है और इसमें जो सबसे मोस्ट बोलते हैं डिमांडिंग पोस्ट होती है या सबसे ज़्यादा जिसके लिए सभी लोग लालायित रहते हैं जिस पोस्ट के लिए, वो है आपका एसडीएम की पोस्ट है, जिसको डिप्टी कलेक्टर भी कहा जाता है। और इसका नेक्स्ट जो प्रमोशन होता है दोस्तों, आप सभी को पता है, एक दिन प्रमोट होते हुए आप आईएएस ऑफिसर यानी कि किसी जिले के डीएम भी बन जाएँगे इस पोस्ट में अगर आपका सिलेक्शन होता है। और इस बार पोस्ट 9 है, इसमें 2 पोस्ट इसमें वीमन के लिए रिजर्व है, बाकी ओबीसी की एक है, जनरल की 8 ओपन सीट्स है। इसमें कोई भी आ सकता है, ईडब्ल्यूएस, एसटी, एससी कोई भी इसमें आ सकता है। रैंक के हिसाब से, आपके प्राप्तांकों के हिसाब से ये चीजें डिसाइड होती हैं। उसके बाद दूसरी जो पोस्ट है डीएसपी की भी काफी अच्छी पोस्ट है, जिसको उत्तराखंड में सर्किल ऑफिसर सीओ कहा जाता है। एंड 17 पोस्ट है, ये भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बाकी भी बहुत सी पोस्ट है और आयोग ने इसके बाद भी आपको एक नोटिफिकेशन दिया था एंड उसमें बोला है कि हम आने वाले समय में अगर हमको अधियाचन प्राप्त होंगे प्री से पहले, इस एग्जाम का जो प्री है वो आपका चुनाव जो हमारे देश में आचार संहिता है उससे पहले तो इसका प्री नहीं होने वाला, ठीक है। या हो सकता है उत्तराखंड में जो आपका एग्जाम चुनाव कंडक्ट होने वाला है, जो मतदान होगा उत्तराखंड में, वो आपका 19 अप्रैल को डेट आई है। उत्तराखंड के मतदान के पश्चात ही नए जो एग्जाम होंगे या जो भी परीक्षाएँ होनी है उसके बाद ही शेड्यूल्ड होंगी वो, ठीक है। यहाँ जहाँ तक ये मेरा अपना पर्सनल अनुमान है। आज देखिए आपका ब-, 26 मार्च हो चुके हैं और 19 अप्रैल को हमारे यहाँ पे उत्तराखंड में, अ, मतदान होने वाला है, लोकसभा इलेक्शन होने वाला है, हमारा फर्स्ट फेज में ही है। उसके बाद आपके जितने भी एग्जाम है लाइक यूके ट्रिपल एस सी, UKPSC, वो कंटिन्यू हो जाएँगे।
इसमें देखिए एक पोस्ट है पोस्ट ग्रेजुएट के लिए, जो कि है उप शिक्षा अधिकारी, स्टाफ ऑफिसर, ठीक है, विधि अधिकारी, 58 पोस्ट है। तो ये भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है भाई। तो इस फॉर्म, इस पोस्ट में देखिए 58 पोस्ट है और ऐसे ही आपका लगभग लगभग तिरपन पोस्ट है राज्य कर अधिकारी में, स्टेट टैक्स ऑफिसर जो होता है, ये भी अच्छी पोस्ट है। तो देखिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं यहाँ पर PCS की पहली बार, अगर आप पुराने भी छात्र हैं, आपने 2016 वाला PCS दिया है, 2021 का मेंस दिया अभी 2023 22 में जो हुआ था फरवरी में, हाँ, 23 फरवरी में जो हुआ था, आ, उसमें बहुत से लोग सफल नहीं हो पाएंगे क्योंकि मेंस का रिजल्ट आया था अभी 24 में एंड उसका अभी शेड्यूल्ड है इंटरव्यू। तो जिन लोगों का सिलेक्शन रुक गया था मेंस में, क्या कमियां रही, क्या चीज़ें हुई, इस बार तो आपको एक एडवांटेज भी है। काफ़ी लोगों का कहना है कि इसमें आपको डिसएडवांटेज है, बट ये आपकी भ्रांति है। इस बार उत्तराखंड के कैंडिडेट्स को निश्चित ही बेनिफिट होगा आपका मेंस एग्जाम में भी और प्री एग्जाम में भी। कैसे प्री एग्जाम में होगा, कैसे मेंस एग्जाम में होगा, इस बात को आगे करेंगे। तो ये तो भैया टोटल वैकेंसीज हैं, जैसा कि आपको बता दिया मैंने 189, और जहां तक मुझे लगता है कि इसमें बढ़ते बढ़ते 250 तक वैकेंसी आपकी पहुंच जाएगी प्री एग्जाम तक। ये मेरा व्यक्तिगत अनुमान है और ऐसा ही होगा, आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब सबसे पहले आ जाते हैं भैया इसका जो आपका एग्जाम प्री कम जो मेंस की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, जो आपका एग्जाम होने वाला है, तो एग्जाम में आपको किस तरीके से बेनिफिट मिलेगा वो थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए काफ़ी लोगों को इस पर डाउट है कि बेनिफिट हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो सबसे पहला जो इसमें जो आपका प्री जो एग्जाम होगा वो होगा आपकी प्रारंभिक परीक्षा, ठीक है। तीन फेज में ये एग्जाम होगा, जिनको नहीं पता बता दो। फर्स्ट आपका इसमें प्री एग्जाम होगा। प्री एग्जाम में आपके दो पेपर होंगे। पहला पेपर जीएस का होगा जिसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और दो घंटे आपको मिलेंगे। उसी दिन सेकंड पाली में आपका सेकंड पत्र पत्र प्रश्न पत्र होगा जो कि आपका होगा सामान्य बुद्धिमत्ती बुद्धिमत्ता परीक्षा, यानी कि जो आपका सी सेट का पेपर होता है, और इसमें सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये दो घंटे का ये भी पेपर होगा और डेढ़ अंकों का इसमें एक प्रश्न होगा, यानी कि डेढ़ सौ मार्क्स का होगा। सौ में से आपको केवल इसमें तैंतीस क्वेश्चन सही करने होते हैं, ठीक है। तैंतीस जो है फीसदी इसमें मार्क्स लाने हैं, यानी कि सौ में से तैंतीस क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। और पहला वाला जो पेपर है ये आपकी कट ऑफ को डिसाइड करेगा, यानी कि जीएस के पेपर के आधार पे ही मेंस के लिए आप यहाँ पे स्क्रूटिनी होगी या सिलेक्शन होगा। तो आपको मेहनत करने की आवश्यकता है प्री में जीएस वाले पेपर में, क्योंकि मेंस जो प्री का जो सेकंड पेपर है आपका सी सेट का, वो जस्ट क्वालिफाइंग नेचर का, उसके नंबर ऐड नहीं होंगे। तो पहले पेपर में आपको मेहनत करनी है। बात करूँ 2021 वाले पेपर की, तो जनरल की कट ऑफ I think इसमें 94 या 95 के आसपास गई थी, ठीक है, 94 या 97 गई थी, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। तो डेढ़ सौ में से आपका इतना स्कोर गया था। तो आपको इसी हिसाब से प्रिपरेशन करना है कि पहला जो जीएस का पेपर होगा उसमें आपका स्कोर कम से कम 100 प्लस रहना चाहिए। अगर आप श्योर मेंस का सिलेक्शन चाहते हैं तो 100 प्लस स्कोर आपको करना ही होगा। और इसमें आपका नेगेटिव मार्किंग होती है वन बाई फोर की, ठीक है, यानी कि पॉइंट टू फाइव आपका गलत होने पे आपको दिया जाएगा और सही क्वेश्चन पे एक नंबर मिलता है। बाकी देखिए अगर पेपर की मैं बात करूँ, जो प्री एग्जाम होगा ना, अब आप काफ़ी लोग बोले थे कि इसमें आपका यूपी या अदर स्टेट वालों को बेनिफिट मिलेगा या बाहर के जो स्टेट वाले हैं उनको बेनिफिट मिलेगा। पहली बात तो देख लीजिए, जो स्टेट PCS होता है उसमें जो रिजर्व कैटेगरीज हैं, रिजर्व कैटेगरीज में कोई भी बाहर के लोग आरक्षण नहीं ले सकते, इसलिए रिजर्व कैटेगरी को कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। दूसरा जो जनरल कैटेगरी है, जनरल कैटेगरी में भी देखिए दोस्तों, प्री का जो एग्जाम है वो डिसाइड करता है कि मेंस में कितने बाहर स्टेट के लोग अपीयर हो रहे हैं। और इस बार का जो पेपर पैटर्न है इसमें साफ-साफ आयोग ने स्पष्ट किया है कि डेढ़ सौ में से एक बट्टा तीन प्रश्न उत्तराखंड राज्य के संदर्भ में पूछे जाएंगे, जो कि पहले ऐसा नहीं होता था। ठीक है, उत्तराखंड के क्वेश्चन आई थिंक 20, 25 या 30 मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते थे डेढ़ सौ में से। बट इस बार का जो आपका प्री एग्जाम होगा जीएस का डेढ़ सौ वाला, उसमें वन बाई थ्री यानी कि पूरे 50 क्वेश्चन आपके उत्तराखंड जीके के बनेंगे। तो उत्तराखंड जीके के 50 क्वेश्चन का मतलब है कि 100 क्वेश्चन आपके बनेंगे जीएस के और जीए के। तो यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप उत्तराखंड अच्छे से करते हैं, ग्रुप सी की तैयारी में आप एक दो साल से संलग्न हैं या उत्तराखंड के बेसिक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हैं, तो आप 50 में से 40 स्कोर यहाँ पे कर ही लोगे। और अच्छी खासी जीएस की प्रिपरेशन, करंट अफेयर्स की जो प्रिपरेशन करेगा वो साठ बासठ नंबर 100 में से आसानी से ला जाता है, यानी कि आपका स्कोर 100 102 पहुंच जाएगा। और इतना स्कोर काफी होता है प्री क्लियर करने के लिए। बट मैं फिर भी श्योरिटी नहीं दूंगा, 100 प्लस स्कोर लाने की पूरी कोशिश करें। हालांकि पेपर का नेचर, पेपर का जो स्टैंडर्ड है वो भी डिसाइड करता है कि प्री की कट ऑफ क्या रहेगी, बट फिर भी एक सेफ स्कोर मैं आपको बता रहा हूँ। और वैसे भी देखिए काफी ज्यादा ये देखने को मिलता है कि जो उत्तराखंड PCS प्रारंभिक परीक्षा होती है, इसमें जीएस वाला पेपर उत्तराखंड ग्रुप सी की प्रिपरेशन करने वाले बच्चे भी देते हैं और मेरिट में कहीं ना कहीं वो वेरिएशन पैदा कर देते हैं या मेरिट को बढ़ा देते हैं, क्योंकि ग्रुप सी वाला खाली अपने को जज करने के लिए, अपने को जांचने के लिए पेपर देते हैं। वो सी सेट का भी पेपर नहीं देते कई बच्चे, तो खाली फर्स्ट पाली में आके जीएस का पेपर देते हैं और मेरिट को बढ़ा जाते हैं। तो इस हिसाब से मैं बोल रहा हूँ कि 100 नंबर प्लस आपका जो कट ऑफ है वो आपका ओके रहेगा जनरल कैटेगरीज के लिए जीएस पेपर में, और इसी के आधार पे आपका मेंस का सिलेक्शन होना है। ठीक है, तो ये तो बात हो गई प्री पेपर की। अब सीधे मेंस के पेपरों पे आ जाते हैं भैया। देखिए मेंस में जो आपके पेपर होंगे, इस बार मेंस की भी आपकी प्रकृति बदली गई है। पहले मेंस में जो आपके पेपर होते थे, आपके 7 पेपर होते थे, इस बार आपके 8 पेपर इसमें होने वाले हैं। पहले मेंस में जो होता था सामान्य हिंदी और निबंध का एक ही पेपर होता था 300 मार्क्स का, जिसको आप भा-, बा-, दो भागों में बांट दिया गया और आपके लिए इसमें बेनिफिट है दोस्तों, Time Management अच्छे से होगा और मैक्सिमम स्कोर इसमें किया जा सकता है। पहले देखिए एक ही बार में 300 का पेपर करना बहुत डिफिकल्ट होता था। ठीक है, इसके अलावा जो आपका जीएस पेपर 1, 2, 3 और 4 है, इन पेपरों को भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत चेंज किया गया है। पहले के पेपर या पहले का सिलेबस आप देखेंगे 2016 का या 21 का, तो उससे पूरा ही चेंज कर दिया गया है सिलेबस को। पेपरों का सिलेबस हालांकि चेंज हुआ है, कुछ नई चीजें ऐड की गई हैं, बट ओवरऑल जो जीएस पैटर्न होता है, history, polity, constitution, economics, geography, Uttarakhand GK, वो सेम रहेगी। बट जो आपके 4 जीएस के पेपर होंगे, पहले इसी में थोड़ा उत्तराखंड के क्वेश्चन इंक्लूड रहते थे, लाइक उत्तरा हिस्ट्री के पेपर में या जियोग्राफी के या पॉलिटी या इकोनॉमी में। बट इस बार आपके जीएस के 4 पेपरों को सेपरेट कर दिया गया है और आपके उत्तराखंड के दो सेपरेट पेपर इसमें कर दिए गए हैं, जो कि सातवां और आठवां पेपर होगा। पहला पेपर होगा उत्तराखंड की जानकारी, तीन घंटे का पेपर, 200 मार्क्स, और दूसरा भी सेम पेपर होगा, लेकिन दोनों में ही सिलेबस और सब्जेक्ट चेंज होंगे, वो अभी हम लास्ट में बात करेंगे। तो पहले के जो जीएस के पेपर होंगे, जिसमें आपका फर्स्ट पेपर में भारतीय विरासत और संस्कृति, आर्ट एंड कल्चर पूछा जा रहा है, वर्ल्ड यहाँ पे हिस्ट्री पूछी जा रही है, जियोग्राफी एंड सोसाइटी के बारे में या सोशल जो हमारा है उसके बारे में क्वेश्चन बनेंगे। सेकंड जो जीएस का पेपर होगा, इसमें आपका शासन व्यवस्था, कॉन्स्टिट्यूशन, शासन प्रणाली, सामाजिक न्याय, सोशल जस्टिस एंड आईआर यानी कि इंटरनेशनल रिलेशन से क्वेश्चन होंगे, यानी कि पॉलिटी प्लस आईआर का ये पूरा पेपर होगा। थर्ड पेज जो जीएस का तीसरा पेपर है, ये आपका technology, economic development, biodiversity, environment और आपका सुरक्षा एंड डिजास्टर मैनेजमेंट का पेपर होगा, जो कि थोड़ा अलग होगा और इसमें आपका पढ़ना वही है जो पहले पढ़ रहे थे आप, लेकिन पेपर को अलग कर दिया गया है। इसके बाद जो आपका जीएस का चौथा पेपर होगा, इसमें आपका एथिक्स होगा और एथिक्स के अलावा देखिए सत्यनिष्ठा और अभिरुचि आपकी इसमें पूछी जाएगी, यानी कि केस स्टडी और जो हमारे एथिक्स से होते हैं, नीति शास्त्र से आपके क्वेश्चन बनेंगे, जो कि आप एक सेपरेट सब्जेक्ट कर दिया गया है। पहले एथिक्स के पेपर के साथ आधा पेपर आपका मैथमेटिक्स का होता था, तो आयोग ने इस बार जनरल साइंस का पेपर और मैथमेटिक्स का हटा दिया है। हालाँकि जनरल साइंस पूरी तरह से नहीं है बोलूँगा मैं हटा दिया है, बिकॉज क्योंकि प्रौद्योगिकी में कुछ क्वेश्चन ऐड हो जाते हैं और जैव विविधता, पर्यावरण related to mostly science related subject है, तो मेहनत तो थोड़ा बहुत करनी पड़ेगी, बट जो स्पेशली आपको uh, जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो या जनरल साइंस पढ़नी होती थी, वो केवल अब प्री तक ही सीमित रह जाएगी, मेंस में उसका कोई उपयोग ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो ये है भैया आपका मेंस का पूरा शेड्यूल। इस बार जो आपके देखिए पेपर होंगे, लिखित परीक्षा जो मेंस की होगी 1500 अंकों की होगी और आपका इंटरव्यू 150 मार्क्स का होगा, यानी कि 1650 आपका यहाँ पे टोटल मार्क्स होगा, 1650, ठीक है। तो लगभग लगभग दोस्तों आपका सोलह छक छियानवे यानी कि 960 प्लस में आपको मन चाही रैंक इस पेपर में मिल जाएगी। अगर आप 960 इंटरव्यू प्लस मेंस का स्कोर अगर आपका 950 960 प्लस होता है तो या 1000 प्लस होता है तो बेहतरीन है। इतने में आपको दोस्तों टॉप रैंक यानी कि एसडीएम की पोस्ट, डीएसपी की पोस्ट या जो भी आप यकीनन चाहते हैं पोस्ट, वो आपको मिल जाएगी। लेकिन उसके लिए आपको क्या-क्या करना होगा ये हम आगे जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले जो बुक लिस्ट है उस पर बात करेंगे, इसकी कौन-कौन सी आपको बुक लिस्ट चाहिए। तो बुक लिस्ट की मैं बात करता हूँ, देखिए सबसे पहला जो इसमें पेपर है आपका सामान्य हिंदी का। देखिए हिंदी का जो पेपर है उसको थोड़ा देख लीजिए, मैं आसानी से देखिए थोड़ा वीडियो लंबा हो सकता है दोस्तों, लेकिन बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल वीडियो है और कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगा जो कि आपके बहुत काम आने वाले हैं, कैसे आपने क्या करना है। तो वीडियो स्किप मत करना, जो भी PCS के वास्तविक एस्पिरेंट है उनको ये देखना जरूरी है भैया, क्योंकि PCS की जो अपॉर्चुनिटी आती है ना वो बहुत मुश्किल से आती है। तो देखिए जो आपकी PCS की प्रिपरेशन होगी, सबसे पहले तो आप लोग ये जान लो भैया, PCS की जो आपकी जो ये प्रिपरेशन होगी, आप तैयारी कैसे करें।
तो इस एग्जाम की तैयारी आप करेंगे भाई प्री कम मेंस, ठीक है, प्री कम मेंस। ये मत सोचिए कि आपको प्री के लिए अलग पढ़ना है, मेंस के लिए अलग पढ़ना है। यहाँ पे आपको जो स्टडी करनी है वो आपको कंबाइन स्टडी करनी है, जो कि आपकी प्री मेंस दोनों में ही काम आनी है, क्योंकि लगभग लगभग नेचर बराबर है दोनों पेपरों का। एक जगह आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर देना है और एक जगह आपका ऑब्जेक्टिव पेपर आ रहा है, बट सिलेबस इज सिमिलर, तो आपको ज़्यादा भटकने की आवश्यकता नहीं है। बस प्री में आपको एक्स्ट्रा पढ़ना है सी सेट, जो कि आपको केवल प्री तक ही पढ़ना है, उसके बाद उसको नहीं देखना है। अगर आपकी रीजनिंग मैथ अच्छी है तो आप ना भी देखें काम चल जाता है भाई। बहुत से मेरे ऐसे जानने वाले हैं जो बिना पढ़े हुए भी सी सेट को क्वालिफाई कर ही देते हैं। सौ में से पचास क्वेश्चन तो बना के ही आते हैं बिना प्रैक्टिस के भी। बट अगर आपकी रीजनिंग मैथ कमजोर है तो आपको थोड़ा मेहनत करनी होगी। तो इस एग्जाम को आप प्री कम मेंस लेंगे, यानी कि पहले दिन से ही जो बुक लिस्ट मैं अभी आपको बताऊंगा उनको आपने पढ़ना है। वो बुक लिस्ट अगर आप फॉलो करेंगे, कंटिन्यू बनने बने रहेंगे उसमें, तो आपका प्री और मेंस दोनों ही आसानी से क्लियर होगा। तो देखिए क्वेश्चन ये था बहुत से बच्चों के कि बुक लिस्ट क्या होगी, इसके लिए तो बुक लिस्ट बता रहा हूँ मैं आपको। सामान्य हिंदी का जो आपका पेपर रहेगा ना, तो सामान्य हिंदी के पेपर के लिए आपको फॉलो करना है भाई। देखिए बात करेंगे, देखिए सामान्य हिंदी का जो पेपर रहेगा मेंस में, थोड़ा इसको देख लेते हैं तभी समझ में आपके अच्छे से आएगा। ठीक है, तो ये मेंस का हमारा आ गया पेपर पहला। देखिए सामान्य हिंदी का जो आपका सिलेबस है आप देख सकते हैं, सिलेबस के आधार पे जो आपका पेपर रहेगा डेढ़ सौ मार्क्स है। और ये भैया ये बोल सकता हूँ कि ये, ये आपका मैक्सिमम इसमें मार्क्स आपको लाने की पूरी कोशिश करनी पड़ेगी, क्योंकि ये बोल सकते हैं कि ये गेन, गेन करने वाला सब्जेक्ट है, मार्क्स को गेन करने वाला सब्जेक्ट है। ठीक है, तो इसको आपने अच्छे से देखना है इस पेपर को। इसमें देखिए जो आपके टॉपिक बनेंगे वही हिंदी व्याकरण के टॉपिक रहेंगे। इसके अलावा इसमें जो पत्र लेखन होता है आपका, ऑफिशियल एंड अनऑफिशियल पत्र वो बनेंगे, प्रतिवेदन लेखक बने लेखन बनेगा, ये क्या होता है इस पे अलग से वीडियो दे दूंगा मैं आपको। बाकी हिंदी के प्रशासनिक शब्दों का अंग्रेजी अनुवाद, अंग्रेजी के शब्दों का अनुवाद, और इसके अलावा पल्लवन सार लेखन यानी कि समरी राइटिंग, ठीक है, और ट्रांसलेशन। और इसमें आपको 35% अंक लाना अनिवार्य है। हिंदी के पेपर में अगर कोई कैंडिडेट 35% अंक नहीं ला पाया फर्स्ट पेपर में, तो उसकी बाकी मेंस की कॉपियां चेक नहीं होती, ठीक है। और इसमें आपको मैं यही बोलूंगा कि 35 नहीं, इसमें कम से कम डेढ़ सौ में से आपको मैक्सिमम कम से कम 70 से 80% स्कोर करना चाहिए, 110 प्लस स्कोर इसमें होना चाहिए इस पेपर में, तब जाके आपकी संभावनाएं बढ़ जाएंगी। और इस वाले पेपर के लिए जो बेस्ट आपकी बुक रहेगी वो आपकी रहेगी डॉक्टर हरदेव बाहरी की एक बुक आती है, इस बुक से ही आपका काम चल जाएगा। इतना पढ़ना काफी रहेगा। इसमें सभी टॉपिक दिए हैं, जो भी टॉपिक आपको सिलेबस में दिए गए हैं वो सब टॉपिक कवर करती है ये बुक, डॉक्टर हरदेव बाहरी की सामान्य हिंदी की बुक आती है, वो देख लीजिएगा आप, ठीक है। और दूसरा जो पोर्शन है इसमें भैया, दूसरा निबंध लेखन का पोर्शन है। और निबंध लेखन के लिए मैं बात करूं भाई, निबंध लेखन तो आपको देखिए सेल्फ प्रैक्टिस इसमें चाहिए, और निबंध लेखन आपका तीन सेक्टरों से बनने वाला है। सबसे पहला देखिए खंड अ, खंड ब, खंड सो, यानी कि तीनों से आपके सात आठ सौ शब्दों के निबंध होंगे।
और तीन निबंध अगर आपके बनने इन खंडों से तो पचास पचास नंबर का निबंध होगा, डेढ़ सौ का निबंध होगा। ऐसे राइटिंग भी दोस्तों जो होगा आपका बहुत ज़्यादा, यहाँ पे ऐसे राइटिंग आप हिंदी इंग्लिश में किसी में भी कर सकते हैं और ऐसी राइटिंग में भी आपका बहुत बड़ा योगदान होगा मेंस में, ज़्यादा नंबर अगर आपको गेन करने हैं तो ऐसी राइटिंग की जो क्वालिटी होती है और जो स्किल्स होती है वो आपको बहुत ज़्यादा डेवलप करनी पड़ेगी, ठीक है। तीसरा जो खंड है ऐसी राइटिंग में उत्तराखंड पे भी रिलेटेड होगा। पहला खंड है आपका साहित्य, संस्कृति, सामाजिक क्षेत्र, राजनीतिक क्षेत्र या आर्थिक क्षेत्र से निबंध बनेगा। दूसरे खंड में आपका इनसे बनेगा, टेक्नोलॉजी या अंतर्राष्ट्रीय या जो भी उसमें इवेंट हुआ है बड़ा वहां से बन सकता है निबंध, या आपका जो प्राकृतिक आपदाएं होती है उनसे बन सकता है। तो निबंध के पेपर के लिए कोई ऐसी स्पेसिफिक बुक नहीं आती। मैं तो बोलूंगा कि देखिए सेल्फ प्रैक्टिस से ही ये अच्छा है। बाकी अगर फिर भी अगर आपको देखना है तो दृष्टि वगैरह की बुक आती है, अरिहंत की भी एक निबंध लेखन की बुक आती है, आप उसको देख सकते हैं। बट मैं ये बोलूंगा कि उसको फॉलो ना करें, आप उससे केवल ये समझ सकते हैं कि निबंध कैसे लिखा जा सकता है, कितनी चीजें होनी चाहिए। और निबंध का भी देखिए तीन टुकड़ों में ही निबंध लिखा जाता है। अच्छा जो निबंध राइटर होता है तीन भागों में निबंध को लिखता है। तो फर्स्ट इज इंट्रो, कि परिचय कैसे देना है। सेकंड इज बॉडी जो बोलते हैं पूरी मेन जो मुखड़ा होता है, मुखड़ा तो इंट्रो हो गया, एंड बॉडी जो हो गया पूरा जो निबंध का फोकस है, एंड थर्ड इज कंक्लूजन. तो ये तीन पिलर पे ही पूरा निबंध लिखा जाता है और इसको जितना आकर्षक आप बना सकते हैं फ्लो चार्ट से, डायग्राम से या अपनी कोई अलग मेथड से, तो वो लोग आप खुद कर सकते हैं, ठीक है। तो निबंध के लिए फिर भी आप लेना है तो दृष्टि की बुक ले सकते हैं। अब देखिए इसके बाद जो है भैया जीएस के सब्जेक्ट आ जाते हैं। जीएस के देखिए सामान्य अध्ययन पेपर वन, पेपर टू, ठीक है, और इसके बाद पेपर थ्री और पेपर फोर। तो ये मैं बता चुका हूँ आपके सामान्य अध्ययन के जो चार पेपर होंगे उनमें क्या-क्या आपका पूछा जाना है, ठीक है। तो सामान्य अध्ययन के चार पेपर में आपके जो क्वेश्चन पेपर बनने वाले हैं उनका जो सिलेबस है वो तो आपने देख ही लिया है, सिलेबस आपके सामने है, एक बार फिर से ओपन कर देता हूँ मैं, रुकिए। ये आपका जीएस के चार पेपर का सिलेबस रहा। पहला पेपर जो होगा ये होगा भारतीय विरासत संस्कृति, आर्ट एंड कल्चर एंड आपका आर्ट एंड कल्चर इसमें पूछा जाएगा, हेरिटेज भारत की, साथ ही विश्व का इतिहास एवं भूगोल और समाज, ठीक है। तो ध्यान रखना है इसमें आपको, देखिए भारतीय विरासत और संस्कृति यानी कि इंडियन हिस्ट्री आ रही है, इसमें वर्ल्ड हिस्ट्री आ रही है, जियोग्राफी आ रही है और इंडियन सोसाइटी से आपके क्वेश्चन बनेंगे। सेकंड पेपर में जीएस के आपके शासन व्यवस्था, संविधान, शासन प्रणाली, सामाजिक न्याय, सोशल जस्टिस या इंटरनेशनल रिलेशंस, यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। तो ये चार जो तीन से लेकर छह तक के जीएस के सब्जेक्ट है, इनके लिए कौन सी बुक फॉलो करनी है, तो इनके लिए दोस्तों आपकी जो बुक है, या तो आप दृष्टि की बुक आती है क्विक बुक करके लिखी हुई, ठीक है, मैं अभी इमेज में दिखा देता हूँ। या तो आप दृष्टि की बुक फॉलो कर सकते हैं, क्विक बुक, एक ही साथ सभी बुक्स मंगा सकते हैं, या फिजिक्स वाला की यूपी PCS की बुक्स आते हैं उनको भी आप देख सकते हैं। मैं एक बार इमेज में आपको दिखा देता हूँ। तो ये भैया दृष्टि की जो बुक रही, ये आप देख सकते हैं आठ सेट इसमें है। देखिए भारतीय संविधान और राज व्यवस्था की, भारतीय इतिहास, राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान, ठीक है, सामान्य विज्ञान को लेने की आवश्यकता नहीं है, प्री में ही केवल काम आएगा सामान्य विज्ञान।
लेकिन फिर भी अगर पढ़ना चाहें ले सकते। कला एवं संस्कृति, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, भारत एवं विश्व का भूगोल, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। तो ये तो भैया आपका हर स्टेट का PCS IAS के सिलेबस को कवर करने वाली क्विक बुक्स हैं और एनसीईआरटी का ही सहारा है इसमें। तो ज़्यादा भटकने की आवश्यकता नहीं, ढेरों किताबों को पढ़ने से अच्छा है कि एक ही किताब को आप अनेक बार पढ़ें और अपनी स्किल्स को इतना बेहतर कर दें कि आपको हर आंसर मुंह जबानी याद हो। परीक्षा वन में मेंस का पेपर खोलते ही आप ऐसी राइटिंग करें कि आपका तीन घंटे में जो पेपर टाइमिंग दी गई उसमें आप उसका सॉल्यूशन कर पाए। तो वो इंपॉर्टेंट है, ना कि आप बहुत सी बुक पढ़ के अलग डेटा लाएं। बाकी यार देखिए एक ये आती है पीडब्ल्यूएफ, यानी कि फिजिक्स वाला सभी लोग जानते होंगे। तो फिजिक्स वाला अलख पांडे की जो एक ब्रांच है जो कि स्पेशली नीट वगैरह की तैयारी करवाते हैं, इनका भी यूपी PCS का देखिए किताबें आती है यूपी PCS के लिए, यूपीएससी के लिए भी है और यूपी PCS के लिए भी आते हैं, यानी कि उत्तर प्रदेश PCS के लिए भी और यूपीएससी के लिए भी। हालांकि जो अभी थोड़ा सिलेबस है यूपीएससी वाला ही हो चुका है, बट उस लेवल पे नहीं गया क्योंकि पेपर पैटर्न जो हमारा फैक्चुअल पेपर ज़्यादा बनेगा, कॉन्सेप्चुअल कम रहता है उत्तराखंड PCS में। बट फिर भी ये किताबें आपकी काम आएंगी। जो भी इसमें सिलेबस में आपको टॉपिक दिख रहे हैं, जैसे टॉपिकों की मैं बात करूँ, देखिए भारतीय विरासत, संस्कृति, या मैं बोलूँ सामाजिक न्याय, जैव विविधता, ठीक है, आपदा प्रबंधन, तो इसके लिए जो अलग आपकी सेपरेट बुक्स है वो यही है, आप देख सकते हैं। इसमें देखिए यूपीएससी पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, यूपीएससी भूगोल भारत और विश्व, भारतीय संविधान और शासन व्यवस्था, भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था, ठीक है, अलग अलग टॉपिक है, I think मेरे को दिख नहीं रहा इसमें, छोटा है। भारतीय कला एवं संस्कृति, प्राचीन भारत का इतिहास, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, नीति शास्त्र, सत्यनिष्ठा और अभिरुचि, है जो आपका पेपर सिक्स है पूरा एक ही किताब से कवर हो जाएगा। देखिए पेपर छठा या जीएस का पेपर फोर। आपदा प्रबंधन देखिए, डिजास्टर मैनेजमेंट, भारतीय शासन व्यवस्था अलग है, देखिए सामाजिक न्याय, सोशल जस्टिस, आधुनिक भारत का इतिहास, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, आईआर वेरी इंपॉर्टेंट, आंतरिक सुरक्षा, इंटरनल सिक्योरिटी, मध्यकालीन भारत, भारतीय अर्थव्यवस्था, आजादी के बाद का भारत, विश्व इतिहास, भारतीय समाज। यानी कि देखिए जो ये बुक्स है ना पीडब्ल्यू की, इतनी बुक्स को आप लाके पूरा कवर कर सकते हैं अपने जीएस के चार पेपरों को। इसके अलावा आप कुछ ना पढ़ें, इसका कंटेंट ठीक ठाक है, मैंने देखा है जितना उत्तराखंड PCS मेंस की राइटिंग करने के लिए चले उतना वो इनफ है। एंड यकीन मानिए दोस्तों, अगर इन पेपर्स को, इन जो बुक्स है माफ कीजिएगा, इन बुक्स को अगर आप ध्यान से पढ़ते हैं, ठीक है, ये बुक्स आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है मेंस के लिए। इसके अलावा दोस्तों इतना पढ़ने के बाद this content definitely help you for lower PCS mains. Lower PCS का जो मेंस होगा आपका, उसके लिए भी बहुत ज्यादा हेल्प करेगा कंटेंट आपका, ठीक है। लोअर PCS की भी वैकेंसी आनी है जो कि चुनाव के बाद आएगी, आपका आचार संहिता खत्म होने के बाद लोअर PCS की भी नई विज्ञप्ति आएगी। तो इतना अगर आप पढ़ लेते हैं और कवर करते हैं तो बहुत अच्छा आपका जीएस का जो पोर्शन है मजबूत हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेरी तरफ से रिकमेंडेड बुक्स हैं। देखिए ये रिव्यू करने का मुझे कुछ मिलता नहीं है, बट मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पर बता रहा हूँ आपको कि ये किताबें काम आती हैं।
अगर ये किताबें नहीं भी पढ़ना चाहो तो आपके पास फिर सिंपल सॉल्यूशन है। एनसीईआरटी की जो आपकी बुक्स होती है छह से बारह तक की, उन सभी बुक्स का निचोड़ आपको संबंधित जो टॉपिक आपका है सिलेबस में, ये जितने भी सिलेबस में टॉपिक्स हैं, ये आपको फिर एनसीईआरटी की बुक्स देखनी होंगी, ठीक है। इनमें से आपको ढूंढ ढूंढ के अपने नोट्स बनाने होंगे, तो आप ऐसे भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसके बाद हम आ जाते हैं सातवां और आठवां पेपर जो उत्तराखंड जीके का पेपर होगा, इसमें क्या-क्या आपका पूछा जाना है थोड़ा उसको देख लो आप, ठीक है। तो उत्तराखंड जीके के पेपर में क्या-क्या आपका पूछा जाएगा वो देख लो थोड़ा आप। तो उत्तराखंड जीके यानी कि जो पेपर सात होगा आपका और उत्तराखंड का पहला पेपर होगा आपका, ठीक है, जीएस का पेपर पाँच होगा ये, और वैसे देखा जाए क्रम में तो पेपर सात है, तीन घंटे का पेपर होगा। इसमें कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, उत्तराखंड के इतिहास से, उत्तराखंड के ब्रिटिश शासन से, उत्तराखंड में जन आंदोलन जो हुए, जितने भी आंदोलन हुए, उत्तराखंड की समाज एवं संस्कृति, उत्तराखंड में राजनीतिक एवं स्थानीय स्वशासन, लोकनीति, और उत्तराखंड की करंट अफेयर से क्वेश्चन बनेगा। करंट अफेयर से अपडेट होना भी बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये तो आपका पेपर सात है, उत्तराखंड का पहला पेपर। इसके बाद जो उत्तराखंड का दूसरा पेपर है वो कहाँ से बनेगा, तो उत्तराखंड के भूगोल से क्वेश्चन बनेंगे, उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था से आपके क्वेश्चन बनेंगे। इसके अलावा देखिए आपदा प्रबंधन जो है उत्तराखंड में, डिजास्टर मैनेजमेंट, उत्तराखंड में मानव संसाधन यानी कि उत्तराखंड में ह्यूमन रिसोर्सेज एंड जो आपका सामुदायिक विकास है, ठीक है, तो ये आपको देखना पड़ेगा। और इसके अलावा उत्तराखंड में शिक्षा का कितना डेवलपमेंट है, शिक्षा की जो पद्धति है, मुद्दे हैं, और उसके अलावा उत्तराखंड मानव संसाधन के विकास में स्वास्थ्य के रूप में आपने देना है, एनआरएचएम देखना है, स्वास्थ्य एवं पोषण, खाद्य सुरक्षा अधिनियम से क्वेश्चन बनेंगे। तो ये आपके उत्तराखंड का जो दो पेपर है वो टॉपिक क्या-क्या होंगे आपने देख लिए। अब उत्तराखंड जीके कवर करने के लिए कौन-कौन सी बुक्स आपको देखनी चाहिए तो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो उत्तराखंड जीएस के लिए आप देखिए जो आपका सातवां और आठवां पेपर होगा, इसमें सेम चीजें रहने वाली हैं, ठीक है। तो सातवें और आठवें पेपर के लिए आपको कौन-कौन सी बुक फॉलो करनी है, तो सबसे पहले देखिए उत्तराखंड का समग्र राजनीतिक इतिहास जो कि डॉक्टर अजय सिंह रावत जी की बुक है, ये आपके इतिहास को अच्छे से कवर कर लेगी, ठीक है। जितने टॉपिक भी आपके आने हैं वो कवर कर लेगी, ज्यादा एक्स्ट्रा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा देखिए परीक्षा वाणी में आपको बहुत से टॉपिक अच्छे मिल जाते हैं, जैसे कि उत्तराखंड में जनगणना, उत्तराखंड का आर्ट एंड कल्चर वाला टॉपिक हो, उत्तराखंड में जो राष्ट्रीय उद्यान है, उत्तराखंड में जो वन्य जीव अभ्यारण्य है, उसके अलावा देखा जाए तो उत्तराखंड का राजनीतिक और प्रशासनिक जो ढांचा है वहां से भी अच्छे टॉपिक मिल जाते हैं। तो परीक्षा वाली बुक भी निश्चित ही सहायक होती है मेंस में। इसके अलावा उत्तराखंड की समग्र ज्ञान कोश एक बुक आती है, वो आपने लेना जरूरी है, जिसके राइटर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बलोदी, बलोदी जी। नोट कर लो भैया, जो नए लोग हैं आपको हेल्प मिलेगी, यही आपको मांगना है बुक अगर नहीं है अभी तक तो। राजेंद्र प्रसाद बलोदी जी की बुक आती है, ये बुक आपने लेनी है। इसके अलावा देखिए उत्तराखंड भूगोल के लिए और उत्तराखंड के आर्थिक परिदृश्य के लिए तीसरी एक बुक आती है, ठीक है। तो उत्तराखंड का जो है भाई a geographical analysis of physical cultural and economic scenario, and this book is written by doctor H C Kharkwal, ठीक है। किसकी बुक है? डॉक्टर एच सी खरकवाल जी की। तो ये बुक आपने एक ले लेनी है, ठीक है, इतना काफी है। इसके इतर कोई टॉपिक आपके बचते हैं तो उसके लिए आप इंटरनेट की सहायता ले सकते हैं या अन्य कोई बुक्स का रेफरेंस ले सकते हैं। ज्यादा किताबें खरीदने का कोई फायदा नहीं है। ये दोनों, ये जो किताबें मैंने बताई ये आपके उत्तराखंड के मेंस में जो दो पेपर होने हैं, पेपर सेवन और एट, उन दोनों पेपरों के काम आएगा ये, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उत्तराखंड जीएस पेपर वन और जीएस टू में दोनों में ये सभी किताबें आपकी काम आनी है। और इसके अलावा देखिए आपका जो करंट अफेयर का सेक्शन है भाई, करंट अफेयर के लिए भी आप दृष्टि की बुक को यूज कर सकते हैं। नेशनल इंटरनेशनल जो करंट अफेयर है, तो नेशनल इंटरनेशनल के लिए दृष्टि की जो मंथली मैगजीन आती है आप उसको फॉलो कीजिए, या आप अगर इंटरनेट से ही अपने नोट्स बना सकते हैं उसको फॉलो कीजिए। उत्तराखंड के लिए कोई स्पेसिफिक ऐसा कोर्स है नहीं, और उत्तराखंड के लिए भी आप दोस्तों सिंपली न्यूज़पेपर को प्रेफरेंस दीजिए और अपने नोट्स खुद बनाइए, मैं तो ये बोलता हूँ। और हाँ, वैसे दृष्टि पब्लिकेशन का मैंने देखा है कि आपका उत्तराखंड के संदर्भ में भी आपके बुक निकलती है इनकी, उत्तराखंड करंट अफेयर्स की, और डिटेल में दिया होता है उसमें। तो दृष्टि की उत्तराखंड करंट अफेयर्स की बुक भी आप करंट अफेयर के लिए फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो भाई पूरी स्ट्रेटेजी होगी कि बुक्स क्या चाहिए, क्या-क्या चीजें चाहिए। बाकी अब थोड़ा मैं स्ट्रेटेजी भी बता देता हूँ इस पेपर की। सबसे पहले तो देखिए इस पेपर को क्वालिफाई करने के लिए आपको कम से कम डेली या चार से छह घंटे, कम से कम छह घंटे तो देने पड़ेंगे आपको, ठीक है। और फुल टाइम जो है वो आपका आठ दस घंटे दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जो फुल टाइम कर रहे हैं। जो पार्ट टाइम कर रहे हैं वो छः घंटे दे सकते हैं भाई, देना ही पड़ेगा। आप तोड़ के दे सकते हो, तीन घंटे सुबह, तीन घंटे शाम को, अगर आप जॉब में बिजी पर्सन हो या आप किसी भी प्रकार का काम करते हो और उसके काम के साथ साथ आप इस पेपर को क्रैक करना चाहते हो। बट जो फुल टाइम स्टूडेंट है वो कम से कम आठ दस घंटे पढ़े, मैक्सिमम बारह चौदह घंटे भी आप लोग पढ़ सकते हैं। Even if you are preparing for UPSC and other exams, तो आप इतना टाइम दे सकते हैं, फुल टाइम है तो। सबसे पहले देखिए इसमें जो प्री कम मेंस की रणनीति मैं आपको बता चुका हूँ। आपको प्री एग्जाम में भी वही सिलेबस है, history, polity, geography, geography, economics, current affairs, Uttarakhand current affairs, Uttarakhand GK. तो आपको वही चीज पढ़नी है प्री के जीएस के पेपर को क्वालिफाई करने के लिए, जो आपको बाद में मेंस में पढ़ना है। तो इस तैयारी को आप प्री कम मेंस लेकर ही चलिए। अभी से आप लोग आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कीजिए, अपने सिलेबस को खत्म करने की कोशिश कीजिए, जो भी सिलेबस आपका दिया गया है। इसके बाद देखिए फैक्ट वाले प्रश्नों का ज़्यादा रिवीजन करना है आपने। इसका मतलब क्या है? तो फैक्ट वाले प्रश्नों का ज़्यादा रिवीजन ये है भैया, जो भी आपके पेपर होंगे, देखिए ध्यान से समझिएगा इस बात को, इस बात को बहुत ध्यान से समझना आपने। देखिए आपके जो पेपर होने हैं मेंस में, ठीक है, तो मेंस में आपके जीएस के छह पेपर होने हैं, दो पेपर आपके हिंदी और किसका है, निबंध का है, ठीक है, दो को मैं हटा देता हूँ, बाकी छह पेपर आपके GS paper one two three four and Uttarakhand GS paper one और टू, ठीक है। तो ये जो छह पेपर आपके होंगे, इसमें जो पेपर पैटर्न बनेगा ना, इस पेपर पैटर्न के हिसाब से आपको फैक्ट को समझने की ज्यादा आवश्यकता है। अब कैसे फैक्ट को समझने की ज्यादा आवश्यकता है, क्योंकि प्रत्येक पेपर में देखिए आपका जो पहला खंड होगा, इसमें आपके 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें प्रत्येक क्वेश्चन आपका कंपलसरी या मैंडेटरी होता है और हर क्वेश्चन के लिए आपको दो नंबर दिए जाते हैं, एक शब्द में भी या दो चार शब्दों में भी इसका उत्तर हो सकता है। यानी कि इसमें मैक्सिमम आप 30 में से 28 नंबर 30 नंबर ला सकते हैं, क्योंकि इसमें देखिए फैक्ट पूछा जाता है। जैसे मैं बोलूँ पहला क्वेश्चन, देखिए ये PCS मेंस ज्योग्राफी का पेपर है पिछले साल का है 2016 का।
इसमें जैसे पूछा है, देखिए उत्तराखंड का कौन सा भौतिक भाग अधिकतम वार्षिक वर्षा प्राप्त करता है। अब देखिए इसका आंसर सिंपली आप एक लाइन में लिख सकते हैं, उत्तराखंड का बाह्य हिमालयी क्षेत्र अधिकतम वार्षिक वर्षा प्राप्त करता है। उत्तर सीमा 20 वर्ष शब्दों में, लेकिन इतने में ही आपका काम चल गया, दो नंबर आपको एग्जामिनर दे देगा। उत्तराखंड में अलकनंदा, भागीरथी, काली और टोंस नदियों का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम क्या है? तो पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम पूछा तो सबसे पहले पश्चिम में कौन आ जाएगा आपका? सबसे पहले आपकी टोंस नदी आ जाएगी, टोंस के बाद आपकी भागीरथी आ जाएगी, फिर आपकी अलकनंदा आ जाएगी, फिर आपकी काली आ जाएगी पश्चिम से पूर्व की ओर। बस इतना आपने दिखा दिया वहां पे डायग्राम बना के भी, तो आपको भी दो नंबर मिल जाएंगे। यानी कि जो ये पंद्रह क्वेश्चन हर पेपर में पूछे जाएंगे, क्योंकि आयोग ऐसे ही पेपर बनाएगा। आयोग ने कहीं पे ये भी स्पष्ट नहीं किया कि पेपर का जो सिलेबस थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, क्या पैटर्न भी चेंज हुआ है, तो पैटर्न के बारे में सही यहाँ पे व्याख्या नहीं की गई है, तो पैटर्न यही रहने वाला है आपका। सबसे पहले आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे, फिर आपका लघु उत्तरीय होता है, फिर दीर्घ उत्तरीय होता है, फिर अति दीर्घ उत्तरीय होता है, ठीक है। तो आपके जो ये दो पोर्शन होते हैं, देखिए इसको ध्यान से समझिएगा, हर पेपर का जो पार्ट वन और पार्ट टू होगा ना, इसमें आप मैक्सिमम स्कोर गेन कर सकते हैं। और ये मैक्सिमम स्कोर गेन करने के लिए पार्ट वन और पार्ट टू में आपको कॉन्सेप्चुअल नॉलेज से ज्यादा फैक्चुअल नॉलेज होनी चाहिए। जैसे अभी फैक्ट मुझे याद था पश्चिम से पूर्व के क्रम क्या है, कौन सा भाग अधिकतम वर्षा प्राप्त करता है, मेरे को पता था भाई ये हिमालयी जो क्षेत्र है अधिकतम वर्षा वहीं पे होती है। उत्तराखंड में तीन पर्वतों को श्रेणी को अलग करने वाले भ्रंशों के नाम लिखिए, तो तीन पर्वतों को अलग करता है, देखिए एमबीटी हो गया, एमसीटी हो गया और एचएफटी हो गया, तो ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो बहुत सिंपल है भैया। देखिए इसमें पूछा कि अमीन दीवी क्या है, दक्कन ट्रैप क्या है, जैव विविधता को परिभाषित कीजिए, श्वेत कोयला क्या है। ऐसे ही हर विषय का जो आपका पेपर है वो पंद्रह क्वेश्चन आपके अति लघु उत्तरीय में बीस शब्दों में लिखना होता है, उसमें आप दो शब्दों में भी उत्तर देंगे, एक्यूरेट आपका उत्तर होता है तो दो नंबर आपको मिल सकते हैं। उसके बाद देखिए दूसरा जो खंड होता है पेपर टू, पार्ट टू जो होता है पेपर में मेंस में, वो भी आपका दस प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें भी सभी प्रश्न अनिवार्य होते हैं और प्रत्येक के लिए आपको पांच अंक मिलता है, यानी कि दस पंचे पचास और ऊपर वाले में कितना हो गया आपका तीस, यानी कि पचास और तीस अस्सी। ध्यान से समझिएगा इस बात को, अस्सी क्वेश्चन आपके ऐसे हैं दोस्तों जिनमें आप मैक्सिमम स्कोर गेन कर सकते हो, क्योंकि बाकी के जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है और अति दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है उसमें Time Management के साथ साथ लेखन शैली थोड़ा प्रभावित होती है, जिसके कारण मैक्सिमम मार्क्स गेन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। बट ये जो पार्ट वन और पार्ट टू है, इसमें आपका लघु उत्तरीय और अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं, इसमें आप मैक्सिमम स्कोर गेन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि इसमें क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड में जननिवास जनजातीय अधिवासों का वर्णन करना है आपने पचास वर्ड में, तो जनजातीय अधिवास भाई हमारे जो भी जनजाति, जैसे हमारी जौनसारी, हमारी जौनसार बावर में रहती है, थारू बोक्सा हमारे तराई क्षेत्र में रहता है, राजी पिथौरागढ़ में रहती है, अस्कोट धारचूला डीडी हाट में, और इसके अलावा जो हमारी जोहार भोटिया जनजाति है वो अलग अलग क्षेत्रों में है। पर इतना आपने डिस्क्राइब करना है और आपको पूरा नंबर मिल जाएगा इसमें, ठीक है। उसके अलावा देखिए आपका जैसे सुनामी क्या है, देखिए जो हमारे समुद्र की जो तरंगे उठते हैं भूकंप के उपरांत, तो वो सुनामी कहलाती है। थोड़ा उसमें अपने हिसाब से कुछ फैक्ट ऐड करोगे तो अच्छा आंसर बन जाएगा। अल नीनो इफेक्ट जो हमारा देखिए मानसून में अल नीनो इफेक्ट होता है, तो इससे क्या इफेक्ट पड़ता है, क्या चीजें होती है, तो ऐसे आपको करना है। उसके बाद जो पार्ट थ्री होता है, देखिए आपका सात प्रश्न इसमें पूछते होते हैं, पाँच का आपको उत्तर देना, आठ नंबर मिलते हैं प्रत्येक क्वेश्चन के, यानी कि चालीस मार्क्स का ये होता है, ठीक है। और इसके बाद आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होते हैं, जिसमें केवल आपके पाँच प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं और सोलह अंक एक प्रश्न के लिए मिलते हैं, यानी कि अस्सी मार्क्स का ही होता है। यानी कि जो हमारे दीर्घ उत्तरीय और अति दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं वो आपके पूछे जाते हैं अस्सी और आपका कितना हो गया चालीस, एक सौ बीस नंबर के, ठीक है। एक सौ बीस में से यहाँ पे मैक्सिमम स्कोर करना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि Time Management भी करना है और इतने लंबे जब हम आंसर्स लिखते हैं तो उतने एक्यूरेट तरीके से कोई भी प्रेजेंट नहीं कर पाता। हालाँकि बहुत लोग करते हैं जिनकी प्रैक्टिस अच्छी है, तो इसमें थोड़ा मार्क्स लाना मुश्किल होता है। बट जो 80 नंबर का पोर्शन मैंने आपको बताया, जिसमें 30 नंबर का अति लघु उत्तरीय है और 50 नंबर का लघु उत्तरीय है, इसमें आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं। तो फोकस यहीं पे हमेशा होना चाहिए। और फैक्चुअल क्वेश्चन अगर आप याद करेंगे तो इन फैक्चुअल क्वेश्चनों का सबसे ज्यादा लाभ आपको मिलेगा प्रारंभिक परीक्षा में। The main thing is that प्रारंभिक परीक्षा जो आप देंगे, फैक्ट जितने याद होंगे आपको उतना ज्यादा लाभ मिलेगा मैक्सिमम स्कोर करने में। तो प्रारंभिक परीक्षा की हेडेक भी खत्म, मेंस एग्जाम की हेडेक भी खत्म। तो फैक्ट तो आपको पढ़ने हैं, तो क्यों ना इस तैयारी को प्री कम मेंस किया जाए। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ ये तैयारी आपकी प्री कम मेंस होनी चाहिए, ठीक है। अब आप मेरा आशय समझ गए होंगे कि क्या मेरा कहना है। इसके अलावा देखिए पुराने पेपरों का एनालिसिस करना है दोस्तों आपको, यही स्ट्रेटजी है। आपको देखना है कि जो उत्तराखंड PCS 2012 का प्री था, उसका सी सेट था, 16 वाले एग्जाम का प्री था, सी सेट था, अभी 21 वाले एग्जाम का जो हमारा जीएस और प्री था, उनको आपने देखना है। उसके साथ साथ जो मेंस के पेपर हैं वो भी आपने देखने हैं, ताकि आपको समझ में आए कि किस प्रकार के क्वेश्चन आयोग बना रहा है। ज्यादातर जो आयोग क्वेश्चन पेपर बनाता है वो लगभग लगभग आपका सिलेबस के अंदर से ही आते हैं। बहुत ज्यादा एनालिटिकल यहाँ पे क्वेश्चन पेपर नहीं बनता उत्तराखंड में, बट इस बार थोड़ा सिलेबस चेंज हुआ है तो आपको इसके लिए भी तैयार रहना चाहिए, क्योंकि समय में बदलाव हो रहा है। ये पेपर जो हुए हैं ये 2016, 2021, 22 के हैं, बट वे अभी हम वी आर इन 2024, 24 में है और एग्जाम होते होते 26 तक हो जाएगा ये, तो आपको उसी हिसाब से अप्रोच बनानी होगी अपनी, ठीक है। तो मे भी हो सकता है कि पेपर थोड़ा एनालिटिकल हो जाए और फैक्चुअल और सब्जेक्टिव थोड़ा कम रहे, तो आपको उस हिसाब से भी प्रिपेयर रहना पड़ेगा। बट एनालिटिकल पोर्शन में भी जब हम फैक्टों की एंट्री करते हैं तो वो आपके एक्यूरेट तो होने चाहिए ना। ऐसा नहीं कि मैं आप, मैं अपने हिसाब से कोई फैक्ट क्रिएट कर रहा हूँ और उसको एनालिटिकल आंसर के बीच में डाल रहा हूँ। That is totally wrong and examiner ऐसी ही गलतियों का वेट करते हैं आपके नंबर काटने के लिए, ठीक है। एंड पुराने पेपर में आपने मेंस और प्री दोनों पेपरों का एनालिसिस करना है, जो कि हेल्पफुल रहेंगे आपके प्री और मेंस के लिए।
भाई देखिए डेली राइटिंग प्रैक्टिस अभी से मेंस के लिए शुरू हो जाओ। मेंस का पेपर जो है Time Management बहुत ज़्यादा मुश्किल है। आप ध्यान से समझिए और ध्यान से देखिए, इसमें जो आपका देखिए पेपर होगा भाई, बात करें देखिए जो आपका पेपर होगा तीन ही घंटे आपको मिलने हैं और इन तीन घंटों में देखिए आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी करने हैं, अति दीर्घ उत्तरीय भी करने हैं और लघु उत्तरीय और अति लघु उत्तरीय भी करने हैं। चलिए दो पोर्शन तो आपके ईजी है जो आपके एक घंटे में मे बी सॉल्व हो जाएंगे, एक डेढ़ घंटे में, बट बाकी का जो बचा हुआ पोर्शन है उसमें Time Management थोड़ा डिफिकल्ट होता है। तो इससे बचने का बस एक ही उपाय है भैया, कोई कितना भी टैलेंटेड हो, मैं फिर बोलना इस बात को बहुत ध्यान से समझिएगा, आप कितने ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो, आपने उत्तराखंड में ग्रुप सी के कितने ही एग्जाम क्यों ना निकाले हो, हर एग्जाम में टॉपर हो, बट अगर आप PCS और लोअर PCS या यूपीएससी जैसे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं एंड आपके आंसर राइटिंग जो है काफ़ी कमज़ोर है और स्पीड नहीं है, आप लिखते नहीं डेली, तो यकीन मानिए आप ऐसे एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। आपको बड़े एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए जिसमें मेंस होता है, डेली राइटिंग प्रैक्टिस डालनी होगी। अपनी स्पीड को, अपनी राइटिंग को, अपनी जो लेखन शैली है उसको इम्प्रूव करना होगा। ध्यान रखिएगा कि आपकी राइटिंग भी बेहतरीन होनी चाहिए। अच्छी राइटिंग से आपके मार्क्स जो है पाँच दस प्रतिशत बढ़ जाते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। परीक्षा की प्रकृति को आपको समझना है, यानी कि nature of exam, pre exam का भी एंड मेंस का भी। जब आप पुराने पेपर देखेंगे, उनको देखते रहेंगे, उसके बाद थोड़ा समझ में आता है कि एग्जामिनर कैसे क्वेश्चन बना रहा है, कैसे पूछ रहा है, प्रीवियस ईयर और इस ईयर में क्या डिफरेंस रहा, 2016 के पेपर में और 22 के पेपर में कितना अंतर रहा, क्या चीज़ें डिफिकल्ट की गई, किस नज़रिए से पेपर बनाया गया, तो ये सभी चीज़ें, खासकर निबंध वाला सेक्शन है आपका, वो अभी देखिए कि मैं परीक्षा की प्रकृति को आपको कैसे समझना है। 22 में अगर पेपर हुआ उसमें समसामयिकी में उत्तराखंड का कोई मैटर पूछा गया तो 24 वाले मेंस में भी आपका हो सकता है, इस PCS मेंस में आपका जैसे सिलक्यारा में जो सुरंग हादसा हुआ था वहां से आपका क्वेश्चन बन सकता है। ऋषिकेश कर्णप्रयाग जो रेल मार्ग बन रहा है, पहाड़ों को चीरा जा रहा है, सुरंगें बन रही हैं, उसके प्रोज और कॉन्स पे आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। एंड इसके अलावा देखिए बहुत सी चीज़ें, सोशल जस्टिस की बात करते हैं तो जैसे उत्तराखंड में कुछ रेप घटनाएं हुई थी, जैसे लाइक अंकिता भंडारी केस हुआ था एंड अदर सोशल मैटर्स थे, उन पे आपके क्वेश्चन निकल के आ सकते हैं। उसके अलावा उत्तराखंड में यूसीसी अभी पास हुआ है तो जो सिविल कॉमन सिविल कोड है इस पे क्वेश्चन बन सकते हैं कि कितनी बेनिफिशियल है। आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए या आप इसका समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए या व्याख्या कीजिए, तो आपको हर संदर्भ में हर कंटेक्स्ट में आंसर लिखना आना चाहिए। एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है समझना। जिस दिन आप ये चीज़ें समझ जाते हैं ना कि पेपर का नेचर क्या रहेगा, क्या टॉपिक बनने वाला है, कैसे मैंने राइटिंग करना है, स्किल क्या मेरी इंप्रूव हो रही है, अपनी कमियों को आप समझ के, अपनी कमियों को देख के अगर आप उनमें इंप्रूव कर रहे हैं डे बाय डे, तो यकीन मानिए आप उत्तराखंड में एक अधिकारी बनने के लिए ही पैदा हुए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखें। बाकी सबसे बड़ी चीज़ है भाई, किसी भी एग्जाम की मैं हमेशा बोलता हूँ, चार पिलर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी एग्जाम में। सबसे देखिए फोर पिलर बोलता हूँ मैं हमेशा, उत्तरा उत्तराखंड का एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हो दुनिया का।
वो आपका एंट्रेंस एग्जाम हो। तो फोर पिलर मैं बोलता हूँ, तो सबसे पहला जो पिलर है भाई इसमें आपका वर्क हार्ड है, ठीक है। मेहनत तो आपको करनी पड़ती है, वर्क हार्ड विथ ऑनेस्टी, ईमानदारी के साथ आपको वर्क हार्ड करना पड़ता है। दूसरा इसमें होता है दोस्तों आपका जो होता है सेल्फ डेडिकेशन, दृढ़ निश्चय बहुत जरूरी है। ये नहीं कि एक दस दिन तक दस दस घंटे पढ़ दिया, बारहवें दिन से बीमार हो गया बैठ गया आदमी, छोड़ो यार बहुत परेशानी हो गया, मन बहक गया, मन चंचल हो गया, मन चले गया कहीं या घूमने चले गया, ऐसा नहीं चलेगा। दृढ़ निश्चय आपका होना बहुत जरूरी है, डेडिकेशन। तीसरी चीज है भैया कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस। अगर हम, आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है, लैकनेस ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस है, तो आप यकीन मानिए आप किसी भी एग्जाम के लिए किसी भी काम में हमेशा फेल होंगे, क्योंकि आप पहले ही उस चीज को ग्रहित कर रहे हैं जो चीज खराब होने वाली है। और सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी यही करती है हमेशा। बहुत से मैंने पढ़ने वाले बच्चे देखे हैं जिनका आज ग्रुप सी में पाँच-पाँच साल छः साल से भी सिलेक्शन नहीं हो रहा, पर बहुत से ऐसे बच्चे देखे जिनका एक साल के अंदर पाँच छः भर्तियों में सिलेक्शन हुआ है। बराबर दोनों पढ़ रहे हैं, सेम चीज़ें दोनों पढ़ रहे हैं, सेम कंटेंट है, सेम उनका एक बोल सकते हैं कि तरीका है, ठीक है। बट जो कॉन्फिडेंस लेवल है एक बच्चे का सेल्फ कॉन्फिडेंस गिर जाता है एग्जाम हॉल में और एक का बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि वो जानता है कि मेरे को निकलना है, ठीक है। तो तीसरा पिलर सेल्फ कॉन्फिडेंस है। एंड फोर्थ पिलर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये उत्तराखंड के लिए स्पेशली। वैसे ये तीन पिलर मैं बोलता हूँ हर एग्जाम के लिए इंडिया में जो टाइम टू टाइम होता है, बट उत्तराखंड के एग्जाम के लिए भैया जो पेशेंस है आपका, ठीक है, पेशेंस बहुत ज़रूरी है। Fourth pillar very important for all Uttarakhand government job seekers. यकीन माने जो भी उत्तराखंड में गवर्नमेंट जी जॉब के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपके अंदर चौथा पिलर कमजोर है ना तो आप हर एग्जाम में फेल हो जाएंगे, बिकॉज यहाँ पे लंबे समय में चीज़ें होती हैं, आपको पेशेंस रखना पड़ता है, बहुत लंबे समय तक रिजल्ट नहीं आता, आपको बहकना नहीं है, आपको कंसिस्टेंसी और कंटिन्यूटी बना के रखनी है, ठीक है। तो work hard with honesty and consistency, and second is dedication for your target, your goal. Dedication कभी भी विमुख नहीं होना चाहिए। अगर आपको कोई भी जॉब या कुछ भी करना है जीवन में तो उसके लिए भीष्म प्रतिज्ञा होनी चाहिए। The third thing is self motivation and confidence, and fourth is your patience. And सबसे पहली बात तो पेशेंस के साथ साथ आपको अपना जो एटमॉस्फेयर है वो हमेशा पॉजिटिव बना के रखना है। लोगों की बातों में जल्दी से नहीं आना, क्योंकि यहाँ पे बरगलाने वाले लोग बहुत हैं। आज की जनरेशन ऐसी हो चुकी है दोस्तों, या समय ऐसा हो चुका है कि आपको कोई भी सहारा नहीं देगा, आपको बरगलाने के लिए बहुत भी लोग आएंगे, ठीक है। तो आपको उनको नहीं देखना है। आ, आपको ये देखना है कि जो आपका एक जो लक्ष्य है ना, वो आप मान के चलें कि उसके आप उसको सर्च कर रहे हैं। एक बड़ी अच्छी लाइन है कि मैं कल भी सफर में था, मैं आज भी सफर में हूँ, कल मैं अपनों की तलाश में था, आज मैं अपनी तलाश में हूँ। यहाँ पे अपनी तलाश की जगह आप अपने लक्ष्य को रख सकते हैं, जो कि आपका उत्तराखंड में अधिकारी बनने का लक्ष्य है, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखें दोस्तों, और हमेशा देखिए अपने प्रयासों से ही सफलता पाई जा सकती है। अपने प्रयास सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और इन प्रयासों से ही आप किसी भी सफलता को अचीव कर सकते हैं, गोल को पा सकते हैं। किसी दूसरे के मोटिवेशन से, दूसरे के दिखाई गई चीज़ों से आप नहीं कर सकते। अपने आप समझदारी विकसित करनी पड़ती है और जब आप ऐसा कर लेते हैं तो निश्चित आप सफल होते हैं, ठीक है? तो सिंपल सी बात है, गुलाब देने से ही अगर मोहब्बत होती तो माली पूरे शहर का महबूब होता, है नहीं? समझ रहे बात को? अगर गुलाब देने से ही मोहब्बत होती तो माली पूरे शहर का महबूब होता। तो ऐसा नहीं है, आपकी चीज़ें आपके हाथों में है, आपको ग्रैब करनी है और यही रहस्य है दुनिया में सफलता को पाने का। बड़े-बड़े लोग सफल हुए हैं, जिनके पास कुछ नहीं था, जीरो बैकग्राउंड था, सभी चीज़ें शून्य थी, बट उन्होंने खुद को पाया उस शून्य में और एक दिन ऐसा मुकाम हासिल किया कि लोग उनको आज फॉलो करते हैं। यहीं पे सेशन को समाप्त करूंगा। कुछ रह गया हो इसके बारे में तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। बाकी जिन लोगों का अभी एग्जाम है, थोड़ा इन्फॉर्मेशन देख लीजिए। सबसे पहले तो जो देखिए उत्तराखंड PCS लोअर PCS की तैयारी कर रहे हैं, उनको अगर उत्तराखंड Gk उत्तराखंड इतिहास का कंप्लीट कोर्स चाहिए तो हमारे एप्लीकेशन स्टोर पे आप लोग इस कोर्स को ले सकते हैं। और अभी होली ऑफर भी चल रहा है, इसमें कोर्स पे पूरे 50% का ऑफ है, आपको कूपन कोड यूज करना है देव फिफ्टी फिफ्टी। इसके अलावा जिन लोगों का एसआई का एग्जाम है, उत्तराखंड पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए भी एप्लीकेशन पे 15 हिंदी के फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट upload हो चुके हैं। एसआई के पेपर में 100 नंबर का हिंदी का पेपर होगा, जो कि बहुत ज़्यादा क्रूशियल होगा आपके सिलेक्शन में। उस हिंदी को इग्नोर ना करें आप, ठीक है। तो ये पेपर आप, ये प्रैक्टिस सेट आप लगा सकते हैं। बाकी जिनका भाई आबकारी सिपाही, उप निरीक्षक और परिवहन सिपाही का एग्जाम है, उन लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट आप देख सकते हैं एप्लीकेशन स्टोर पे, ये भी है, तो आप इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन है दोस्तों आज के इस वीडियो की। कोई भी लाइन, कोई भी आपका क्वेरी या डाउट या कुछ भी मैंने मिस कर दिया हो तो कमेंट बॉक्स में पूछना, या आप सीधे हमें मैसेज भी कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। व्हाट्सएप मैसेज हमें कर सकते हैं आप लोग, हमारा व्हाट्सएप नंबर है, नोट कर लीजिए सभी लोग। लेकिन फालतू मैसेज ना करें और कॉल ना करें। मैं पहले बोला हूँ व्हाट्सएप नंबर पे कभी भी कॉल ना करें आप, सिंपली आप मैसेज करें अपना, या आप वॉइस मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। Nine seven six zero zero four zero four three four ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, Devbhoomi Career Point का ऑफिशियल नंबर है। और इसके अलावा हमारा एक व्हाट्सएप का चैनल भी है, आप सर्च करें वो Devbhoomi Career Point, तो वो चैनल भी आप फॉलो करें। उसके अलावा टेलीग्राम चैनल को भी हमारे जरूर ज्वाइन करें, उसमें मैं बहुत से आपके लिंक वगैरह, साथ ही इन्फॉर्मेशन, नोटिफिकेशन और कुछ महत्वपूर्ण बातें भी साझा करते रहता हूँ। तो बने रहिएगा आपके अपने चैनल Devbhoomi Career Point के साथ। मैं आपको जल्दी मिलूंगा दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय देवभूमि।